Hello guys, welcome to my channel. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि octal को hexadecimal में कैसे चेंज किया जाता है। तो मैं, मैंने ये एग्जांपल लिया है, मैं इसको hexadecimal में चेंज करूँगी। पहले मैं नंबर यहाँ लिख दूँगी थ्री फोर फाइव। मुझे अब इन्हें थ्री थ्री के पेयर में लिखना है बाइनरी फॉर्म में। तो कैसे करेंगे, मैं पहले थ्री का निकालती हूँ। थ्री का एलसीएम लेंगे, टू वन जा टू, वन रिमाइंडर बचा, टू ज़ीरो जा ज़ीरो, वन बचा, तो इसको ऊपर की साइड लिखेंगे वन वन वन, तो ये आ गया वन वन। लेकिन ये तो हमारा, ये तो दो ही है, हमें इसे थ्री बनाना है, तो हम यहाँ पे एक एक्स्ट्रा ज़ीरो लगा देंगे, तो ये हो गया ज़ीरो वन वन। सेम हम फोर का निकाल लेंगे, जो आएगा वन ज़ीरो ज़ीरो और फाइव का आएगा वन ज़ीरो वन। इनको अब हम एक साथ लिख देंगे zero one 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 zero zero one zero one. अब हम इसके फोर के पेयर बना लेंगे, क्योंकि हमारा hexadecimal में फोर के पेयर बनते हैं। तो फोर के पेयर बन गए। ये हमारा एक्स्ट्रा हो गया, हम इसे हटा देंगे। तो हम इन पेयर्स को अलग अलग करके लिखते हैं। अब इसको हम सॉल्व करेंगे, टू की पावर ज़ीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री। सेम इसमें भी टू की पावर ज़ीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री। इन्हें मल्टीप्लाई करेंगे, टू की power three into one plus two की पावर टू इंटू वन, टू की power one into one plus two की पावर ज़ीरो इंटू ज़ीरो, तो ये हो गया eight plus four plus two plus zero, तो ये हो गया फोर्टीन। अब इनको इनसे मल्टीप्लाई करेंगे, टू की power three into zero plus two की power two into one plus two की पावर वन इंटू ज़ीरो प्लस टू की पावर ज़ीरो इंटू वन, तो ये हो गया ज़ीरो फोर ज़ीरो प्लस वन, तो ये हो गया फाइव। तो अब इसको hexadecimal में क्या लिखते हैं, तो hexadecimal में इसे ई लिखते हैं। ये हो गया फाइव, तो अब हम इन्हें साथ लिख देंगे ई फाइव, तो ये हमारा hexadecimal में आ जाएगा। अगर किसी को नहीं पता कि फोर्टीन को ई बोलते हैं तो ये टेबल है zero one two three five six seven eight nine ten eleven twelve fourteen fifteen. Ten से ए होता है, फिर यहाँ से A B C D, A B C D E F, तो फोर्टीन ई। इस तरीके से हम याद रख सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे फोर्टीन को ई लिखा है, तो हमारा आंसर आ गया hexadecimal में। आई होप आप सबको समझ आ गया हो। Thanks for watching.